नमस्कार साथियों easy easy life YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात एनसीईआरटी हमारे अतीत भाग दो, और इस सीरीज़ में आज हम शुरू करने जा रहे हैं मुगल साम्राज्य, जो हमारा चैप्टर नंबर फोर है। तो आइए शुरू करते हैं। मध्यकाल में किसी भी शासक के लिए भारतीय उपमहाद्वीप जैसे बड़े क्षेत्र पर, जहाँ लोगों व संस्कृतियों में इतनी अधिक विविधताएँ हों, शासन कर पाना अत्यंत ही कठिन कार्य था। अपने पूर्ववर्तियों के विपरीत मुगलों ने एक साम्राज्य की स्थापना की। किसने की? मुगलों ने। और वह कार्य पूरा किया जो अब तक केवल छोटी अवधियों के लिए ही संभव जान पड़ता था। सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इन्होंने दिल्ली और आगरा से अपने राज्य का विस्तार करना शुरू कर दिया था, ठीक है। और सत्रहवीं शताब्दी में लगभग संपूर्ण महाद्वीप पर अधिकार प्राप्त कर लिया। उन्होंने प्रशासन के ढांचे और शासन संबंधी जो विचार लागू किए, वो उनके राज्य के पतन के बाद भी टिके रहे। मुगल साम्राज्य एक ऐसी राजनीतिक धरोहर थी जिसके प्रभाव से उपमहाद्वीप में उनके पश्चात आने वाले शासक अपने आप को अछूता नहीं रख सके। और आज भारत के प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर मुगल शासकों के निवास स्थान, जो कि दिल्ली का लाल किला था, उसकी प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित करते हैं। यानी कि जो दिल्ली का लाल किला जहाँ से हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो अपना संबोधन राष्ट्र को समर्पित करते हैं, वो उसी लाल किले की प्राचीर पर खड़े होकर दिया जाता है। आगे देखिए, ये देखिए ये लाल किला है और इसकी जो प्राचीर है ये यहाँ पर प्रधानमंत्री पंद्रह अगस्त पर छब्बीस जनवरी के अवसरों पर यहाँ से संबोधन राष्ट्र को देते हैं। अब आगे देखिए, मुगल कौन थे? पहला क्वेश्चन कितना अच्छा है, देखो मुगल कौन थे? तो मुगल कौन थे जी? ये दो महान शासक वंशों के वंशज थे, यानी कि माता की ओर से ये थे मंगोल शासक चंगेज खान, जो चीन और मध्य एशिया के कुछ भागों पर राज करता था, मंग उसके उत्तराधिकारी थे। यानी कि आ, क्योंकि हस्बैंड और वाइफ मिलके ही एक फैमिली को क्रिएट करते हैं, तो यहाँ पर ये माता की तरफ से तो चंगेज़ खान के उत्तराधिकारी थे और पिता की ओर से ईरान, इराक और वर्तमान तुर्की के जो शासक है तैमूर, जिसे तैमूर लंग भी कहा जाता है, उसकी संतान थे, जिसकी मृत्यु 1404 में हुई थी, ठीक है। लेकिन मुगल जो है वो अपने आप को मुगल या मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि चंगेज़ खान की उपलब्धियों में अगर हम देखें तो इसने तत्कालीन जो समाज था, तत्कालीन जो दुनिया जो थी, उसकी लगभग ग्यारह प्रतिशत जनसंख्या को इसने ख़त्म कर दिया था। लगभग चार करोड़ लोगों को इसने मरवाया था। तो जो मुग़ल हैं वो अपने आप को इसकी संतान कहलाना, इसके उत्तराधिकारी कहलवाना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि ये जो मंगोली हैं, मंगोल हैं, ये चीन वाली साइड से थे, चीन या मंगोलिया की तरफ के रहने वाले थे। और ये जो हम पढ़ने वाले हैं जो तैमूर है, तैमूर जो है ये कहाँ के रहने वाले थे? ये ईरान, इराक और वर्तमान तुर्की का जो शासन है वहाँ के ये रहने वाले थे, ठीक है। और ऐसा इसलिए था क्योंकि चंगेज़ खान की जो जुड़ी स्मृतियाँ हैं वो सैकड़ों व्यक्तियों के नरसंहार से संबंधित है, इसलिए ये इनसे रिलेटेड नहीं रखते अपने आप को इतना ज़्यादा। और यही स्मृतियाँ मुगलों के प्रतियोगियों उज़्बेकों से भी संबंधित थी। दूसरी तरफ मुगल जो है वो तैमूर के वंशज होने का, होने पर गर्व का अनुभव करते हैं। ये इसलिए क्योंकि इनके इस महान पूर्वज ने तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। यानी कि ये जो तैमूर है, तैमूर लंग जो है, इसने तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। अब हम आगे एक चित्र देखने वाले हैं जो इनकी डायनेस्टी को, इनके वंश को दिखाता है। ये एक लघु चित्र है और इसमें तैमूर, उसके उत्तराधिकारी और मुगल सम्राटों का एक लघु चित्र है। देखिए, है ना, ये जो लघु चित्र हम देख रहे हैं ये 1702 से 1712 के बीच में बनवाया गया। इसके मध्य में ये कौन है? ये तैमूर लंग है और इसके दाहिनी ओर इसका जो पुत्र है मीरन शाह, वो है, ठीक है, जो प्रथम मुगल सम्राट बाबर का लकड़ दादा था। एक होता है दादा, एक होता है परदादा और एक होता है लकड़ दादा, यानी दादा परदादा का पिता। तो ये लकड़ दादा था। उसके बाद अबू सैद है जो बाबर के दादा थे। फिर उसके बाद तैमूर के दाहिनी और तीसरे और चौथे नंबर पर पांचवें व्यक्ति मुगल सम्राट बाबर, अकबर और शाहजहां हैं, ठीक है। और इसके दाईं तरफ जो थे वो ये व्यक्ति, यानी ये तो इनका जो है मीरन शाह हो गया, फिर ये अबू सैद है, है ना। और इस तरह से ये इनका एक पारिवारिक चित्र है, यानी कि इनमें से जो भी शासक बनता था ना वो अपने आप को तैमूर के साथ एक पोर्ट्रेट जरूर बनवाता था, क्योंकि वो अपने आप को एक फैमिली डायनेस्टी में दिखाते थे, ठीक है। एक फैमिली पोर्ट्रेट इनका हमेशा, हर जो भी इनका जो आगे से आगे जनरेशन आती गई है उसने अपना अपना चित्र अपने इस तैमूर जो इनके जो पूर्ववर्ती शासक हैं या सबसे बड़े जो इनके घर के रहे हैं उनके साथ इन्होंने अपना पोर्ट्रेट बनवाया है। देखिए, अपनी वंशावली का प्रदर्शन चित्र बनवाकर इन्होंने ऐसा उनको एक ट्रिब्यूट दिया है। प्रत्येक शासक ने, प्रत्येक मुगल शासक ने तैमूर के साथ अपना चित्र बनवाया है। तैमूर का जो ये चित्र हमने एक नंबर देखा है, यह तैमूर और मुगलों की समूह में तस्वीर प्रस्तुत करता है। अब है मुगल सैन्य अभियान। अब हम बात करते हैं अब हम बात करते हैं मुगल सैन्य अभियानों के बारे में। प्रथम मुगल शासक बाबर, जिसका शासनकाल 1526 से 1530 तक रहा है, इसने फरगना फरगना ये फरगाना लिखा हुआ है, फरगाना राज्य का उत्तराधिकार प्राप्त कर लिया था चौदह सौ चौरानवे में। इसने फरगना, इसे हम फरगाना भी कहते हैं, फरगना का उत्तराधिकार प्राप्त कर लिया था। उस समय इसकी उम्र केवल 12 साल थी, छोटा बच्चा ही है, ज़्यादा उम्र का नहीं है। मंगोलों की दूसरी शाखा उज़्बेकों के आक्रमण के कारण उसे अपनी पैतृक गद्दी छोड़नी पड़ी, यानी कि मंगोलों की जो दूसरी शाखा है उज़्बेक, इन, इनका आक्रमण हो गया था, इसकी वजह से इसे अपनी जो फरगना का जो उत्तराधिकार है, अपनी जो पैतृक गद्दी है वो छोड़नी पड़ी। फिर ये जो बाबर है वो कई सालों तक भटकता रहा है इधर उधर। फिर इसने 1526 सॉरी भटकने के बाद 1504 में इसने काबुल पर कब्जा किया और फिर उसके बाद में 1526 में इसने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत के प्रथम युद्ध में हरा दिया था। ठीक है, पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ है वो किस किस के बीच में हुआ है? ये हुआ है इब्राहिम लोदी और बाबर के विरुद्ध, बाबर के बीच में इनका जो युद्ध हुआ है। और इसके बाद ये लोदी को पानीपत के प्रथम युद्ध में हरा देता है और दिल्ली और आगरा पर अपना कब्जा कर लेता है। ठीक है, इसी तरह से हम आगे देखते हैं, आ, इनके जो मुगल सैन्य अभियान हैं वो होते हैं। इस लंबे घट घटनाक्रम में क्या पुनरावृत्ति होती है? उदाहरण के लिए आप गौर करेंगे कि अफगान मुगल सत्ता के लिए तात्कालिक खतरा थे। मुगल और अहोम, सिखों और मेवाड़ और मारवाड़, ये सारे जो हम इनके नाम दिए गए हैं, आगे आने वाले चैप्टर्स में हम इनको पढ़ने वाले हैं। और सफाविद ईरान से अकबर और हुमायूं के संबंधों में क्या अंतर था, ये उनकी आगे की जनरेशन के बारे में है, बाबर के बाद आने वाली जनरेशन के बारे में। औरंगजेब के शासनकाल में गोलकुंडा और बीजापुर में अधिग्रहण से दक्कन में युद्ध का क्या अंत हो पाया। तो ये सारा कुछ जो मैटर है वो अब मुगल काल से रिलेटेड ही चलने वाला है। मुगल में जो जो महान से महान इनके जो शासक हुए हैं उनके बारे में, उनका प्रशासन कैसा रहा, इनके कौन कौन से युद्ध हुए, उन सबको हम अब आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ने वाले हैं। देखिए यहाँ पर ये एक चीज़ दिखाई गई है कि मुगल शासक जो है वो युद्ध अभियान पर है और सोलहवीं शताब्दी के युद्धों में देखिए युद्ध में प्रयोग होने वाले बारूद की तकनीक भारत में चौदहवीं शताब्दी में लाई गई। आग्नेय अस्त्रों यानी अग्नि से जो मारक अस्त्र हैं वो बनाए गए। इनका सबसे पहले प्रयोग गुजरात, मालवा और दक्कन जैसे प्रदेशों में हुआ। आरंभिक सोलहवीं सदी में बाबर द्वारा इसका प्रयोग किया गया। ठीक है, आग्नेय अस्त्र तो यहाँ पर चौदहवीं शताब्दी में ही शुरू हो गए थे, युद्ध बारूद, युद्ध में चलाए जाने वाले बारूद से बने हथियार। लेकिन सोलहवीं शताब्दी में इनका जो सटीक उपयोग है वो किसने किया है? बाबर ने किया है। तोप और गोलीबारी का उपयोग किया। बाबर ने इनका पानीपत की पहली लड़ाई में प्रभावी ढंग से उपयोग किया था। 1526 में पानीपत की प्रथम लड़ाई होती है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। ठीक है, इनके बीच में ये होता है युद्ध। अब हम आगे भी इसको पढ़ते हैं। देखिए ये है मुगल सम्राट और इनके प्रमुख अभियान और घटनाएँ। बाबर का जो कार्यकाल है वो 1526 से 1530 रहा है। 1526 में पानीपत के मैदान में इब्राहिम लोदी और उसके अफगान समर्थकों को ये हराता है। ठीक है, फिर है 1527 में खानवा, खन, खानुवा लिखा हुआ है, ये खानवा का युद्ध होता है। ये किस किस के बीच में होता है? बाबर के और राणा सांगा के। राणा सांगा राजपूत राजाओं और उनके समर्थकों को कौन हरा देता है? बाबर हरा देता है। फिर है पंद्रह सौ अट्ठाईस, अट्ठाईस में चंदेरी में राजपूतों को हराता है। कौन हराता है? बाबर हराता है फिर से। और चंदेरी के कौन सा राजा होता है? तो वहाँ पर इस टाइम पे होता है मेदिनी राय। मेदिनी राय उस टाइम पे ये 1528 में चंदेरी में मेदिनी राय को ये हरा देता है। फिर है पंद्रह सौ उनतीस, यहाँ पे इसके बारे में दिया नहीं है, एक और युद्ध होता है पंद्रह सौ उनतीस में, वो होता है घाघरा का युद्ध। ये किसके बीच में होता है? ये होता है घाघरा का बाबर और महमूद लोदी के बीच में। अब ये महमूद लोदी कौन है? ये इसी इब्राहिम लोदी जिसके साथ 1526 का युद्ध होता है पानीपत का, ये उसी का भाई होता है। आ, क्या नाम है इसका? हमने बोला महमूद लोदी। पहले है इब्राहिम लोदी और फिर बाद में है महमूद लोदी, और इसमें भी ये महमूद लोदी को हरा देता है। ठीक है, महमूद लोदी को ये हरा देता है और 1530 में इसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, और इसको आ, बाबर की जो मृत्यु है वो कब होती है? 1530 में होती है। ये हो जाती है 26 दिसंबर 1530 को बाबर की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, और इसे यमुना के किनारे आगरा में रामबाग में दफनाया जाता है। लेकिन फिर इसकी इच्छा होती है कि मुझे मेरे काबुल शहर में दफनाया जाए, तो इसका जो मकबरा है वहाँ पर बनाया जाता है काबुल में। तो ये भी याद रखिए कि इसका जो मकबरा है वो कहाँ पर बनाया जाता है? काबुल में। किसका मकबरा है ये? बाबर का मकबरा है। ठीक है, पहले इसको आगरा में दफनाते हैं, लेकिन फिर इसको बाद में इसकी इच्छा अनुसार जो है इसको वहाँ पर दफना दिया जाता है काबुल ले जाके। और ये वो ये किसमें लिखता है अपनी इच्छाओं को, या इसके एक, इसकी एक बुक भी है जिसे हम पढ़ते हैं बाबरनामा। ठीक है, इसकी एक बुक भी आती है और बुक का नाम है बाबरनामा, या हम इसे एक और नाम से जानते हैं इस बुक को, इसे कहते हैं तुजुक ए बाबरी। तुजुक ए बाबरी ये एक पुस्तक है जो बाबर के द्वारा लिखी गई है। और ये किस भाषा में लिखी गई है तुजुक बाबरी? तुर्की भाषा में लिखी गई है, क्योंकि ये वहीं के रहने वाले हैं, तुर्क साइड के ही हैं, तो ये तुर्की के रहने वाले हैं। तो इसने अपनी जो बुक है तुजुक बाबरी, ये भी इसने लिखी थी, ठीक है। अब हम देखते हैं आगे कि इसके बाद में आता है हुमायूं। अब हुमायूं जो हुमायूं जो है इसका कार्यकाल आता है 1530 से 1540 तक, और फिर ये थोड़े टाइम के लिए गायब हो जाता है, एक तरह से अज्ञातवास, अज्ञातवास तो नहीं है सॉरी, कुछ टाइम के लिए ये अपनी राजगद्दी से दूर हो जाता है, अपने शासन पे नहीं टिक पाता, और 1555 से 1556 तक ये वापस कम बैक करता है और एक साल के लिए ही वापस इसका कम बैक होता है। अब जो हुमायूं है, हुमायूं ने अपने पिता की वसीयत के अनुसार अपने जायदाद का बंटवारा किया। था। पहले तो हम हुमायूं के बारे में एक छोटा सा एक इंट्रो ले लेते हैं, हल्का फुल्का सा। हुमायूं जो है वो बाबर का सबसे बड़ा और उसका सबसे प्रिय बेटा था। हुमायूं का जो नाम है इसका मतलब होता है भाग्यशाली। क्या नाम होता है, अर्थ होता है इसका हुमायूं का भाग्यशाली, यानी कि हुमायूं नाम जो किया गया है ये सोचकर किया गया है कि ये बहुत भाग्यशाली रहा है। अब ये जो हुमायूं है ये अपने पिता की वसीयत यानी बाबर की जो वसीयत थी तुजुक बाबरी के हिसाब से, वो कहता है कि मेरे सारे बेटों को बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए। तो हुमायूं जो है अपने पिता की आज्ञा का पालन करता है और अपनी जायदाद का बंटवारा कर देता है, अपने हर भाई को वो एक एक प्रांत दे देता है। लेकिन उसका जो भाई है कामरान, इसकी महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा होती हैं, उसकी वजह से हुमायूं अपने अफगान प्रतिद्वंदियों के सामने फीका पड़ जाता है। और जो शेर खान है, शेर खान जो है वो हुमायूं को दो बार हराता है। अब ये शेर शाह कौन है? वही शेर शाह सूरी जो है ये वही है। शेर खान हुमायूं को दो बार हराता है। एक तो हराता है पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का जो युद्ध होता है वहाँ पर हराता है, और दूसरी बार इसको करवा कब हराता है? 1540 में कन्नौज के युद्ध में हराता है। इन पराजयों की वजह से ये हुमायूं जो है वो यहाँ से भाग निकलता है। कहाँ पहुँच जाता है? ईरान पहुँच जाता है। <coughs> पंद्रह सौ उनतालीस का जो युद्ध है, जिसे हम चौसा का युद्ध है, ये कौन सी नदी के किनारे लड़ा जाता है? करमनासा नदी के किनारे लड़ा जाता है। ये वही नदी है जिसको पार करवाता है एक भिश्ती, और जिसको पार करवाने की एवज में जो हुमायूं है वो उस भिश्ती को जब वापस कम बैक करेगा आगे आने वाले टाइम में, एक दिन का बादशाह घोषित करता है। ये करमनाशा नदी होती है जिसको पार कराने का काम कौन करता है? हुमायूं को। हुमायूं को क्योंकि ये चौसा के युद्ध में हार जाता है तो हुमायूं नदी के किनारे की तरफ भागता है, जहाँ पर एक भिश्ती जो है इसकी हेल्प करता है, इसको नदी पार करवाता है। तो हुमायूं कहता है कि अगर मैं बच गया तो तो जब भी वापस शासक बनूँगा ना दिल्ली का तो मैं तुम्हें एक दिन का बादशाह ज़रूर बनाऊँगा। और जब ये वापस आता है तब इस भिश्ती को सच में एक दिन के लिए बादशाह घोषित करता है। और फिर ये जो दूसरा युद्ध हमने अभी पढ़ा, ये कौन सा था? 1540 में कन्नौज का युद्ध, क्योंकि ये कन्नौज के पास में आ जाता है, वैसे ये इस एक और नाम से जाना जाता है, इसे कहते हैं बिलग्राम का युद्ध। कौन सा युद्ध कहते हैं इसे? बिलग्राम का युद्ध भी कहते हैं। इसमें भी ये हार जाता है, ठीक है। और ये फिर कहाँ भाग जाता है? ईरान की तरफ भाग जाता है। अब यहाँ पर ये ईरान की में जब भाग, ईरान की तरफ जब भाग जाता है तो वहाँ पर एक सफाविद शाह की मदद लेता है और ये वापस 1555 में दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लेता है। लेकिन उसके अगले वर्ष उस इमारत में एक दुर्घटना में इसकी मृत्यु हो जाती है, क्योंकि ये लाइब्रेरी सी एक बनी होती है जिसकी सीढ़ियों से गिरकर ये मर जाता है। काफ़ी उसकी लगती है उस वक्त और उसकी हालत ऐसी हो जाती है कि वो बच नहीं पाता। फिर एक इतिहासकार हुए हैं लेन पुल नाम से, इनका स्टेटमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है फर्स्ट ग्रेड के लिहाज से, तो मैं स्पेशल रिकमेंड करूँगी कि ये सबको पता होना चाहिए कि लेन पुल जो है वो ये कहते हैं कि हुमायूं पूरी ज़िंदगी, हुमायूं पूरी ज़िंदगी लड़खड़ाता लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते खड़ाते ही इसकी मृत्यु हो गई और लड़खड़ाते हुए ही मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। ये कौन कहते हैं? लेन पुल इसके बारे में कहते हैं। अब देखिए, अब इसके बाद आते हैं अकबर। अकबर जो है इनका जन्म होता है अक्टूबर 1542 में, ठीक है। अक्टूबर का ये जो कार्यकाल दिया गया है ये तो 1556 से 1605 तक का दिया गया है। और अकबर का जो जन्म है वो 15 अक्टूबर 1542 को होता है, ठीक है। और इनके समकालीन कौन होते हैं? एक तो है महाराणा प्रताप, ठीक है। महाराणा प्रताप जो है इनका जो जन्म है वो कब होता है? 1540 में होता है, ठीक है। और हम देखते हैं 1540 में इनका जन्म होता है। और एक कौन है? मान सिंह है। क्या हो गया हमारे इस मार्कर को? मान सिंह जो है इनका जन्म होता है 1550 में, ठीक है। और अब आगे देखिए, तेरह वर्ष की अल्पायु में अकबर सम्राट बनता है। उसके शासनकाल की तीन अवधियों, उसके शासनकाल को तीन अवधियों में विभक्त किया जाता है। पहला तो है जी 1556 से 1570 के मध्य। अकबर अपने संरक्षक बैरम खान और अपने घरेलू कर्मचारियों से स्वतंत्र हो गया। उसने सूरी और अन्य अफगानों, निकटवर्ती राज्यों मालवा, गोंडवाना और अपने सौतेले भाई मिर्जा हाकिम और उज़्बेकों के विद्रोह को दबाने के लिए सैन्य अभियान चलाए। देखो, पहले बात तो कि तेरह वर्ष की छोटी सी आयु में इसको इतना बड़ा शासन सौंप दिया जाता है, सम्राट बना दिया जाता है। फिर अपनी बुद्धि अनुसार अपने संरक्षकों के अंडर में रहते हुए ये बैरम खान और घरेलू कर्मचारियों के अंडर में रह जाता है। फिर जब और थोड़ा ग्रो अप करते हैं तो उसके बाद ये सूरी और अन्य अफगान शासक जो हैं और निकटवर्ती राज्य जो है मालवा, गोंडवाना और इनके खुद के सौतेले भाई होते हैं मिर्जा हाकिम और उज़्बेकों को विद्रोहों को दबाने में ये खूब सारे सैन्य अभियान चलाता है और उसी में व्यस्त रहता है। ठीक है, पंद्रह में सिसोदियों की राजधानी होती है चित्तौड़ और पंद्रह में ये रणथंभौर पर कब्जा कर लेता है। अब हम एक छोटा सा इसके बारे में बीच में और ले लेते हैं इसी पॉइंट को इलेबोरेट करते हुए कि जो 1560 तक इस, इसके ऊपर बैरम खान का काफ़ी प्रभाव होता है। किसका प्रभाव होता है जी? यहाँ पे होता है बैरम खान का प्रभाव। बैरम खां का प्रभाव 1560 तक अकबर पर बहुत ज़्यादा रहता है। तो उसके बाद अकबर जो है वो इनको कहता है कि अब आप हज यात्रा पर चले जाओ। बैरम खां को ये कहाँ भेज देता है? हज यात्रा पर भेज देता है। अब इसी हज यात्रा के दौरान, क्योंकि ये इतने सैनिक अभियान चलाते हैं और अफगानों के विरुद्ध रहे हैं, तो जब ये बैरम खां जो है ये हज तो पहुंचता नहीं है, ये पाटन तक पहुंचता है। पाटन कहाँ पे है? गुजरात में। ठीक है, जब ये गुजरात के पाटन क्षेत्र तक पहुंचता है तो वहाँ पर एक अफगान व्यक्ति जो है वो इसको मार डालता है। किसको मार डालता है? बैरम खान को मार डालता है। अफगान व्यक्ति जो है इसकी हत्या कर देता है, छुरा मार देता है। और फिर बैरम खान की जो वाइफ होती है सलीमा बेगम, सलीमा बेगम से अकबर विवाह कर लेता है। और सलीमा बेगम का एक बेटा होता है बैरम खान से, जिसको हम आगे देखते हैं अब अब्दुल रहीम खान खाना, खान खाना की उपाधि तो अकबर देता है इसको। अब्दुल रहीम होता है जिसे हिंदी लिटरेचर में रहीम रहीम के नाम से जाना जाता है, रहीम दास जी के नाम से पोइट्री लिखते हैं ये। तो ये ये एक पंद्रह सौ साठ से पंद्रह सौ साठ के आसपास तक का एक टाइम है जब अकबर अपने संरक्षक बैरम खां से खुद को फ्री करता है। फिर उसके बाद में 1560 से पंद्रह के बीच में एक और चीज़ होती है, वो है जो बहुत अजीबो-गरीब सा नाम दिया गया है, 1560 से पंद्रह सौ बासठ। एक आ, महिला है जिनका नाम है महाअनगा या महामंगा भी इन्हें कहा जाता है। इन इनका बड़ा प्रभाव रहा रहता है इनके ऊपर। मैं महाअनगा लिख लेती हूँ या आप इसे महामंगा भी बोल सकते हैं, क्योंकि जब इसके हमने छोटे छोटे होते, खुद छोटे होते जब इनके सीरियल देखे हुए हैं अकबर के, तो महामंगा ही समझ में आता था नाम इनका। तो हमने इसको देखते हैं कि जो महा महाअनगा या महामंगा जो है, इनका इनके ऊपर काफ़ी प्रभाव होता है अकबर के ऊपर। और इनका जो हरम होता है, हरम यानी महिलाओं के लिए जो एक क्षेत्र विशेष जो बनाया जाता है कि ये वहीं रहती हैं, सारा जो लेडीज़ हैं पूरे जितना भी इनके जो समुदाय है, जो महल है, उनकी सारी जो रानियां हैं, उनकी दासियां हैं, सेविकाएं हैं या और महिलाएं हैं, वो उसी हरम से रिलेटेड होती हैं, वहीं पर ये आती जाती रहती हैं। और शासन संबंधी भी अगर कोई काम होते हैं तो इनके हरम से ही रिलेटेड होते हैं। तो इस हरम में की जो महिलाएं हैं इनका काफ़ी प्रभाव रहा था। और इस शासन को यानी इस प्रभाव वाले शासन को क्या नाम दिया गया है? पेटीकोट शासन दिया गया है। कितना अजीब सा नाम है ना कि इन महिलाओं का जो दो वर्ष तक लगभग जो बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा है, 1560 से पंद्रह सौ बासठ तक, इसे पेटीकोट शासन नाम दिया गया है। ठीक है, अब देखते हैं, अब इसी के बीच में जैसे ये हमने एक और लाइन पढ़ी, पंद्रह सौ अड़सठ में सिसोदियों की राजधानी और पंद्रह सौ उनहत्तर में रणथंभौर पर भी ये कब्जा कर लेते हैं। ठीक है, तो अब इसमें एक और चीज़ आप ऐड कर सकते हैं कि पंद्रह सौ बासठ में जो आमेर के जो कछवाहा वंशी जो शासक हैं भारमल, ये भी अकबर से काफ़ी इम्पोर्टेंट आ जाता है ये टॉपिक। मुगल प्रशासन इतना लंबा चौड़ा टॉपिक है और इतना इम्पोर्टेंट है कि इतने सारे फैक्ट्स हैं कि हम बहुत इसके ऊपर ज़्यादा इलेबोरेट कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा हम इसके ऊपर डिटेल में बात कर सकते हैं। खैर वो सब हम आगे के आने वाले चैप्टर्स में भी करेंगे, पर अभी बता देती हूँ कि आपको पंद्रह सौ बासठ में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि जो भारमल है, ये आमेर के जो शासक है भारमल, ये अपनी पुत्री का विवाह जो है वो अकबर से करते हैं। ठीक है, और जिनसे इनका जो बेटा है जहांगीर वो उत्पन्न होता है। ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे पंद्रह, आगे हम देखते हैं, फिर है 1570 से पंद्रह सौ पिचासी का जो टाइम है, यहाँ पे मध्य गुजरात के विरुद्ध सैनिक अभियान होते हैं। इन अभियानों के पश्चात उन्होंने अकबर ने बिहार, बंगाल और उड़ीसा में भी अभियान चलाए थे। पंद्रह सौ उन्यासी में, उन्यासी से अस्सी में मिर्ज़ा हाकिम के पक्ष में हुए विद्रोह ने ज, और जटिल कर दिया था इन अभियानों को। पंद्रह सौ पिचासी से सोलह पाँच के, सोलह सौ पाँच के मध्य अकबर के साम्राज्य का विस्तार हुआ और उत्तर पश्चिम में अभियान चलाए गए। सफाविद सफाविदों को हराकर कंधार पर कब्जा कर लिया गया। कंधार जो है वर्तमान अफ़गानिस्तान का क्षेत्र है और कश्मीर को भी जोड़ लिया गया। अब कश्मीर वर्ड जब आता है तो यहाँ पे एक और बात बता देती हूँ आपको कि पंद्रह सौ छियासी में, पंद्रह सौ छियासी में जब कश्मीर को जोड़ा जाता है तब अकबर जो है यहाँ पे अपने एक बहुत प्रिय व्यक्ति हैं जिनका नाम है बीरबल, इनको वहाँ पर युद्ध अभियान में भेज देते हैं और दुर्घटनावश बीरबल की इस अभियान में मृत्यु हो जाती है। और ये पहला ऐसा शायद मौका होता है जब अकबर बहुत ज़्यादा रोता है, उसको ये बहुत दुख होता है कि उसने उसको क्यों भेजा, क्योंकि ये हँसी मजाक करने वाले व्यक्ति हैं। हम बहुत बार पढ़ते भी हैं कि अकबर बीरबल का जो एक आ, आ, सही साथ है वो एक अलग ही तरह का चलता है। युद्ध अभियानों से इतर इनकी दोस्ती भी है और इनमें हँसी मजाक का जो सीन चलता रहता है वो हम काफ़ी पढ़ते हैं। अब ये देखिए पंद्रह सौ पिचासी से 1605 के मध्य अकबर के राज्य का काफ़ी विस्तार होता है। उत्तर पश्चिम में अभियान चलाए गए हैं। सफाविदों को हराकर कंधार पर कब्जा होता है, कश्मीर को भी जोड़ लिया जाता है। अकबर ने अपना शासन कहाँ तक फैला लिया देखो। फिर है मिर्ज़ा हाकिम की मृत्यु के पश्चात काबुल भी उनके कब्जे में आ जाता है, यानी कंधार तो था ही, काबुल भी अब इनके कब्जे में आ गया, वर्तमान अफगानिस्तान का। फिर दक्कन में अपने अभियान भेजता है। यहाँ पर ये बरार, खानदेश और अहमदनगर के कुछ हिस्सों को भी अपने राज्य में मिला लेता है। अपने शासन के अंतिम वर्षों में अकबर की सत्ता राजकुमार सलीम के विद्रोह के कारण लड़खड़ा जाती है। अब ये सलीम कौन होते हैं? जो भविष्य में चलकर सम्राट जहांगीर कहलाते हैं, जो अकबर के पुत्र हैं। यानी कि अब हम इनके बारे में आगे पढ़ते हैं। जहांगीर जो है, इनका शासन काल जो रहता है वो 1605 से 1627 तक रहता है। एक बार वापस एक छोटा सा फैक्ट और बता देती हूँ आपको। आ, हमने अभी पढ़ा कि 1605 तक जो अकबर का जो शासनकाल है, 1605 जब होता है तो यहाँ देखिए 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भारत में हो जाती है। तो अगर ये क्वेश्चन बनता है कि जब भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है तो उस समय दिल्ली का शासक कौन होता है, तब वहाँ पर हम लिखते हैं कि हाँ जी, अकबर जो है वो इस दिल्ली का सम्राट होता है। इस उपमहाद्वीप के बड़े हिस्से पर इसका कब्जा हो चुका होता है। ठीक है, तो अब देखिए जहांगीर को पढ़ते हैं 1605 से 1627 तक इनका कार्य शासनकाल है। जहांगीर जो है ये अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाता है। मेवाड़ के सिसोदिया शासक अमर सिंह से मुगलों की अमर सिंह ने मुगलों की सेवा स्वीकार कर ली थी। ये 1615 में संधि करता है, यानी मुगलों के बीच में और अमर सिंह के बीच में संधि होती है। इसके बाद सिखों, अहोमों और अहमदनगर के खिलाफ अभियान चलाए जाते हैं जहांगीर के द्वारा, जो पूर्णतः सफल नहीं होते हैं। ठीक है। अब इसके बारे में छोटा सा एक और रेफरेंस पढ़ लेते हैं। आ, वैसे हाँ आ ही रहा है, चलो आगे। जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, जो बाद में सम्राट शाहजहां कहलाया था, ये विद्रोह कर देता है। जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने शाहजहां को हाशिए पर धकेलने के प्रयास किए, जो काफ़ी असफल रहते हैं। देखिए ये जो मुगल है ना, वो हमारे जैसे हिंदू जो रियासतें या जो शासक रहे हैं उनकी जैसी एक पॉलिसी नहीं चलाते। वो क्या थी, हमारे शासकों ने एक पॉलिसी बना रखी थी कि उनके जैसे कोई राजा है तो उसकी मृत्यु के बाद उनका जो बड़ा बेटा होता था वही अगला शासक बनता था, ज्येष्ठ पुत्र जो होता था वो बनता था। लेकिन मुगलों ने इस पॉलिसी को थोड़ा चेंज कर रखा था। वो कहते थे कि ठीक है, इनके जितने भी पुत्र हैं वो आपस में बाद में उत्तराधिकार का युद्ध करते थे और उनमें जो अंतिम रूप से विजयी होता था वही अगला शासक या सम्राट बन जाता था। अब जहांगीर के बाद लॉजिकली इनका बेटा जो बड़ा है वो शाहजहां है, वो सम्राट बनता है। लेकिन इनकी एक वाइफ और होती है नूरजहां। देखिए जहांगीर की जो शादी है वो मारवाड़ के, जैसे जैसे हम एक बात करते हैं, यहाँ देखिए अकबर जो है वो शादी करता है किसके साथ में, जोधपुर सॉरी जयपुर घराने की राजकुमारी से, ठीक है, भारमल की बेटी होती है यहाँ पे, ठीक है। और इसका जो बेटा आता है जहांगीर, है ना, जहांगीर की जो शादी है वो किससे कराई जाती है, जोधपुर मारवाड़ रियासत की राजकुमारी से, ठीक है। आ, ये होती है मोटा राजा उदय सिंह की बेटी, मोटा राजा उदय सिंह की बेटी जो होती है <coughs> उससे इसकी जहांगीर की शादी करवा दी जाती है, ठीक है। तो अब इससे इसकी जो एक और पत्नी होती है जहांगीर की, वो होती है नूरजहां। अब ये जो नूरजहां है वो कौन है, इसके बारे में बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है, छोटा सा फटाफट पढ़ लेते हैं, सुन लीजिए आप। ये जो नूरजहां है ये बहुत इंपॉर्टेंट है जहांगीर के लिए।
बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इतनी खूबसूरत होती है कि इसकी खूबसूरती के आगे जहांगीर मतलब हर बात इसकी एग्री कर जाता है। अब होता क्या है, जो नूरजहाँ है, पहली चीज़ इसका जो रियल नेम है ये नूरजहाँ नहीं है, इसको उपाधि है नूरजहाँ, तो इसका रियल नेम है मेहरुनिसा। ठीक है, अब ये जो मेहरुनिसा है ये कौन होती है? ये है डॉटर ऑफ ग्यास बेग नाम है इसके फादर का, डॉटर ऑफ ग्यास बेग, जिसे हम एतमादुद्दौला के नाम से भी जानते हैं। जब इसकी मृत्यु हो जाती है ग्यास बेग की, तो ये एतमादुद्दौला का मकबरा भी बनवाती है नूरजहाँ अपने पापा के नाम पे। ठीक है, और इसकी जो माँ है वो भी बहुत, बहुत ही एक हाई प्रोफाइल कह सकते हैं, रॉयल तो हैं ही ये लोग। इसकी जो माँ है वो भी काफ़ी एक बुलंद शख्सियत वाली महिला होती हैं, जिनका नाम होता है असमत बेगम। ये नूरजहाँ की यानी मेहरुनिसा की मम्मी है असमत बेगम, और जो मिर्जा ग्यास बेग है ये इनके फादर साहब हैं। ठीक है, और इसका जो भाई है उसका नाम होता है आसिफ खां। अब मैं नूरजहाँ के बारे में आपको क्यों बता रही हूँ, वो इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि ये जो लाइन हमने पढ़ी है ना अभी कि नूरजहाँ जो है जहांगीर की पत्नी, वो शाहजहाँ यानी खुर्रम को हाशिए पर धकेलने की काफ़ी कोशिश करती है। तो ये सारी जो एक जो कॉन्स्पिरेसी है वो मेहरुनिसा की बनाई होती है, क्योंकि मेहरुनिसा चाहती है कि उसकी, उसके ब्लड ब्लड ओरिजिनेटेड यानी उसका जो पुत्र है या उसके परिवार से कोई एक अगला शासक बने शाहजहाँ की बजाय। तो अब ये एक एक ग्रुप बनाती है जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको नाम क्या दिया गया, जुनता। जुनता नाम से ये एक समूह ग्रुप बनाती है। ठीक है, जुनता नाम से एक ग्रुप बनाया जाता है जिसके सदस्य कौन होते हैं, ऑब्वियस है कि जिसने बनाया उसी की फैमिली के बारे में, जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा है वही है। तो ये जो नूरजहाँ की मम्मी असमत बेगम, नूरजहाँ के फादर साहब मिर्जा ग्यास बेग, नूरजहाँ का भाई आसिफ खां, है ना, ये सारे ही उस जुनता के मेंबर होते हैं और यही जहांगीर को कंट्रोल कर रहे होते हैं। जहांगीर से जो बड़े-बड़े फैसले जो करवाए जाते हैं वो इसी जुनता की आड़ में करवाए जाते हैं। ठीक है, अब ये ग्रुप कब बनाया जाता है? देखो 1611 में तो नूरजहाँ से इसकी शादी होती है। एक और फैक्ट देखो कि नूरजहाँ जो है वो पहले से ही शादीशुदा होती है। इसके हस्बैंड का नाम होता है अली कुली बेग। ठीक है, अली कुली बेग जो है इससे नूरजहाँ पहले से शादी करे हुए होती है, लेकिन जो जहांगीर है ना वो इसकी खूबसूरती से इतना प्रभावित होता है कि ये इसको इतनी मनाने की कोशिश करता है कई साल तक कि ये मान जाए और अली कुली बेग को छोड़ दे और उससे शादी कर ले, लेकिन वो ऐसा करती नहीं। फिर हार के जो जहांगीर है वो अली कुली बेग को ही मरवा देता है।
फिर इस तरह से ये जो नूरजहाँ है, इसकी शादी हो जाती है जहांगीर से और उसके बाद ये कहती है कि अब ठीक है जी, अब हम आ गए हैं सत्ता में तो अब हम अपना पूरा अच्छे से राज करेंगे। तो ये उस कंडीशन को ऐसी क्रिएट कर देती है कि ये जुनता जो बनाया जाता है, इसका पूरा प्रभाव जो है जहांगीर पर हो जाता है। ठीक है, फिर अब हम बात करते हैं शाहजहां के बारे में। काफ़ी हो गया जहांगीर और उसके बारे में। चलिए शाहजहां को देखते हैं। शाहजहां का जो शासनकाल है वो 1627 से सोलह के बीच में रहता है। ठीक है, दक्कन में शाहजहां के अभियान जो है वो जारी रहते हैं। अफगान अभिजात खान जहान लोदी ने विद्रोह करता है और वो पराजित हो जाता है। अहमदनगर के विरुद्ध अभियान होता है जिसमें बुंदेलों की हार हो जाती है। फिर ओरछा पर कब्जा कर लिया जाता है। उत्तर पश्चिम उत्तर पश्चिम में बल्ख पर बल्ख पर भी कब्जा करने की कोशिश करते हैं तो उज़्बेकों के विरुद्ध अभियान होता है जो असफल रह जाता है। परिणाम स्वरूप कंधार सफाविदों के हाथ में चला जाता है। देखो कहाँ तो ये इतनी कोशिश करते हैं कि काबुल पर कब्जा कर लिया जी, कंधार पर कर ला, कर लिया जी, है ना, इतना इनका स्ट्रगल चल रहा है। फिर ये हमारे जो शाहजहाँ जी आते हैं, इनकी छोटी छोटी मिस्टेक्स की वजह से, छोटी मिस्टेक तो नहीं, इनके जो अभियान है वो सफल नहीं हो पाते और इनके हाथ से ये जो है कंधार जो है वो निकल जाता है। फिर 1632 में अहमदनगर को मुगलों के राज्य में मिला लिया जाता है और जो बीजापुर की सेनाएँ हैं वो सुलह के लिए निवेदन करती हैं कि ठीक है जी, हम आपके शासन में आ जाएँगे। फिर सोलह सौ सत्तावन से अट्ठावन में शाहजहाँ के पुत्रों के बीच उत्तराधिकार को लेकर झगड़ा शुरू हो जाता है। देखो शाहजहाँ इतना बड़ा ताजमहल बनवाता है, है ना, और शाहजहाँ को उत्तराधिकारी जो है इसके पांच पांच बेटे, चार पांच बेटे जो हैं वो आपस में ही लड़ भिड़ रहे हैं कि हम शासक बने और हम शासक बने। इसके चक्कर में औरंगजेब जो है वो इसको आगरा के किले में कैद कर देता है और जिस जगह पर कैद करता है उसके बिल्कुल सामने से उसे आगरा का जो ताजमहल है वो दिखाई देता है। वो सोचता है कि देखो इतना इतना उसको बनाने में वक्त लगा, इतना उसके ऊपर खर्चा किया, लेकिन वो कभी जीते जी उसके अंदर जा नहीं पाता शाहजहाँ। ठीक है, अब ये देखिए इनके बीच में, पुत्रों के बीच में उत्तराधिकार का झगड़ा तो शुरू हो गया और फाइनली औरंगजेब जो है इसकी विजय हो जाती है और औरंगजेब जी अगला जो सम्राट है वो बन जाते हैं। दारा शिकोह समेत उसके तीनों भाइयों को मौत के घाट उतार दिया गया। उत्तराधिकार चीज़ ही ऐसी, गद्दी शासन चीज़ ही ऐसी है कि अपने भाइयों को, सगे भाइयों को मार डालते हैं। देखो है ना, चार भाइयों को मार दिया, दारा शिकोह है के समेत इसने अपने तीन भाइयों को मौत के घाट उतार दिया। शाहजहां को उसकी शेष जिंदगी के लिए आगरा में कैद कर दिया गया। आगरा का जो किला है उसमें कैद कर देता है औरंगजेब।
अब हम बात करते हैं औरंगज़ेब की। औरंगज़ेब हो सकता है बहुत अच्छा रहा होगा अपने धर्म के प्रति, सब कुछ अच्छा है, लेकिन इसकी नीतियाँ जो थी वो काफ़ी विध्वंसकारी रही हैं। तो आइए उसको भी पढ़ लेते हैं। सोलह में उत्तर पूर्व में अहोमों की पराजय होती है। अभी अहोम कौन कौन है इसके बारे में हम अगले चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। उन्होंने 1680 में पुनः विद्रोह कर दिया। देखो सोलह में अहोमों की तो हार हो जाती है, फिर उसके बाद जब तक ये औरंगज़ेब वगैरह के जो शासन रहते हैं ये कुछ नहीं कर पाते और फिर 1680 में संगठित होकर पुनः विद्रोह करते हैं। उत्तर पश्चिम में यूसुफजई और सिखों के विरुद्ध अभियानों को अस्थायी असफल सॉरी अस्थायी सफलता मिल जाती है। किसको? औरंगज़ेब को। फिर मारवाड़ के राठौड़ राजपूतों ने मुगलों के खिलाफ विद्रोह कर दिया। इसका कारण था कि उनकी आंतरिक राजनीति और उत्तराधिकार के मामलों में मुगलों का हस्तक्षेप बढ़ता जाता है। मराठा सरदार शिवाजी के विरुद्ध मुगल अभियान प्रारंभ में सफल रहता है, लेकिन औरंगज़ेब जो है वो शिवाजी का अपमान करता है और शिवाजी आगरा में स्थित मुगल कैद खाने से भाग निकलते हैं। यानी कि अब ये संधि के लिए, सुलह के लिए यहाँ पर आते हैं शिवाजी, लेकिन जो औरंगज़ेब है वो इनका इंसल्ट कर देता है और इनको वहीं पे कैद कर लेता है। लेकिन शिवाजी अपने पराक्रम के लिए प्रसिद्ध हैं जी, वो यहाँ से भाग निकलते हैं। उन्होंने अपने आप को स्वतंत्र शासक घोषित करने के पश्चात मुगलों के विरुद्ध पुनः अभियान चला दिए। अब होता क्या है कि औरंगज़ेब को भी तो कोई तंग करेगा। औरंगज़ेब का अपना जो बेटा है राजकुमार अकबर, वो इसके खिलाफ विद्रोह कर देता है, जिसमें उसे मराठों और दक्कन का सल्तनत का, जिसमें उसे मराठों और दक्कन का सल्तनत का सहयोग मिल जाता है और इसके बाद वो सफाविद ईरान भाग जाता है। कौन भाग जाता है? ये जो जूनियर अकबर है वो भाग जाता है यहाँ से। अकबर के विरोध विद्रोह के पश्चात औरंगज़ेब जो है वो दक्कन के शासकों के विरुद्ध सेनाएँ भेजता है। वो कहता है कि तुमने मेरे बेटे को तंग किया तो चलो जी आ जाओ, तुम भी लाइन में आ जाओ। तो ये उनको दक्कन के शासकों के विरुद्ध यहाँ पर सेनाएँ भेज देता है। सोलह में बीजापुर को और सोलह में गोलकुंडा को मुगल ने अपने राज्य में मिला लिया। सोलह में औरंगज़ेब जो है वो दक्कन में मराठों जो छापामार युद्ध पद्धति का उपयोग कर रहे थे उनके विरुद्ध अभियान का प्रबंध स्वयं करता है। देखो भरोसा नहीं करता औरंगज़ेब किसी के ऊपर भी, है ना, खुद जाता है कि नहीं इसकी पूरी प्लानिंग मैं खुद करूँगा। फिर औरंगज़ेब को उत्तर भारत में सिखों, जाटों, सतनामियों, उत्तर पूर्व में अहोमों, दक्कन में मराठों के विद्रोह का सामना करना पड़ता है।
ठीक है। और फिर 1707 में जब इसकी मृत्यु होती है तो इसकी मृत्यु के पश्चात भी उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो जाता है। अब देखिए औरंगजेब के बारे में ये तो हमने पढ़ लिया कि इसने काफ़ी परेशान किया, ठीक है, मारवाड़ के राजाओं को किया और राजाओं को किया इधर से, है ना, राजस्थान में, और इधर से दक्कन वालों को परेशान किया, तो वो भी परेशान हुए, शिवाजी भी परेशान हुए, लेकिन फिर सबने अपना अपना बदला भी इनसे लेना शुरू कर दिया, कैसे ना कैसे करके सब इसको तंग करते रहे। चलो 1707 में इसकी मृत्यु हो जाती है, तो कुछ अच्छी बातें भी हैं इसके बारे में, वो देख लेते हैं। औरंगजेब जो है वो बहुत ही साधारण जीवन जीता था, सम्राट था कहने को सब कुछ था, लेकिन <clears throat> इसके बारे में कहा जाता है कि ये कुरान की प्रतिलिपियां लिखा करता था, ठीक है, और अपनी आजीविका कमाता था। और ये इसके टाइम पे लगभग 33% तक हिंदू मनसबदार इसके शासन में, दरबार में थे। और ये एक मात्र मुगल सम्राट ऐसा रहा है जो नशा विहीन था, यानी इसको किसी भी प्रकार का नशा नहीं था। वैसे एक नशा तो था राज्य का, सल्तनत तो फैला ही रहा था, और कोई नशा इसको नहीं था, ठीक है। बिल्कुल साधारण जीवन जीता था और इसने सबसे ज़्यादा साम्राज्य विस्तार किया था। अपने राज्य साम्राज्य का सबसे ज़्यादा विस्तार किसी मुगल सम्राट ने किया है तो वो औरंगजेब ने किया है, ठीक है। फिर इसकी मृत्यु के पश्चात इसके जो बेटे हैं, कौन होते हैं इसके बेटे? मुअज्जम और आजम, मुअज्जम और आजम, मुअज्जम और आजम, है ना। ये इसके जो बेटे हैं इनके बीच में उत्तराधिकार का युद्ध जो है वो शुरू हो जाता है, ठीक है। अब इस टाइम पे इस इनके बीच में कैसे फिर आगे पॉसिबिलिटीज़ चेंज होती हैं, होता क्या है कि जिसे हम मुअज्जम कौन है, बहादुर शाह फर्स्ट है जिन्हें हम जानते हैं, ये गद्दी पर बैठता है। और यह हमारे जो राजस्थान के जो ये कछवाहा वंशी हैं आमेर वाले, मिर्जा राजा सॉरी सवाई जय सिंह, सवाई जय सिंह जो है उस टाइम पे औरंगजेब की मृत्यु के बाद किसका साथ देते हैं, आजम का साथ देते हैं। लेकिन होता क्या है, सवाई जय सिंह ये किसका साथ देते हैं, औरंगजेब के बेटे आजम का देते हैं। इन्हें लगता है कि आजम गद्दी पर बैठ जाएगा, लेकिन हो जाता है उल्टा। गद्दी पर कौन बैठता है, मुअज्जम, मुअज्जम बैठ जाता है, जिसे हम बहादुर शाह प्रथम कहते हैं। बहादुर शाह प्रथम जिसे हम कहते हैं, ये गद्दी पर बैठ जाता है। और ये जब गद्दी पे बैठता है ना 1712 में, है ना। 1712 में जब ये गद्दी पे बैठता है ना तो आते ही सबसे पहले इनको यहाँ से भगाता है कि भाई तुमने मेरा साथ नहीं दिया तो चलो जी अब तुम भी आमेर की गद्दी से निष्कासित हो जाओ, तो इन्हें यहाँ से निकाल देता है, ठीक है। चलो इस तरह से इनके बीच में आ, आ, जो उत्तराधिकार के युद्ध है वो चलते रहते हैं। आगे इनके जो बच्चे हैं वो भी आपस में लड़ते हैं और कोई इतने खास इंपॉर्टेंट शासक नहीं आते। अब हम एक कार्ड जो है एक मानचित्र देख पा रहे हैं, तो हम इसके थोड़ा सा एनलार्ज कर देते हैं। अकबर का जो शासन है, देखिए अकबर का जो शासन है 1605 में, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक इन मुगलों का जो एम्पायर था, साम्राज्य था, वो यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है। देखिए कहाँ पर बरार, ये गुजरात का क्षेत्र, ये सिंध का, ये कंधार, काबुल, सब कब्जे में था जी इन मुगलों के। और ये देखिए कहाँ तक ये पहुँच गए हैं, बंगाल तक, थोड़ा थोड़ा उड़ीसा भी दिख रहा है हमें, है ना। ये इलाहाबाद, बरार और के बीच में मलाया, रणथंभौर, फतेहपुर सीकरी, आगरा, मथुरा, दिल्ली, पानीपत, पंजाब, गुजरात, चित्तौड़गढ़, अजमेर, सिंध, लाहौर, कश्मीर, श्रीनगर, ये सारा एरिया देखिए कितना बड़ा क्षेत्र जो है यहाँ इनके मुगलों के अंडर में था। तो अब देखते हैं, देखिए ये छोटा सा एक रेफरेंस दिया गया है राजपूतों के साथ मुगलों की शादियाँ। जहांगीर की माँ यानी अकबर की जो पत्नी है महा कच्छावा कछवा वंश की, यानी कि आमिर के राजकुमार आमेर की राजकुमारी थी। वह अंबर वर्तमान में जयपुर के राजपूत शासक भारमाल की बेटी थी। शाहजहां की माँ एक राठौड़ राजकुमारी थी। वह मारवाड़ जोधपुर के राजपूत शासक मोटा राजा उदय सिंह की बेटी थी, जिसको हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अब है उत्तराधिकार की मुगल परंपराएँ। इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं कि मुगल ज्येष्ठाधिकार के नियम में विश्वास नहीं करते थे, जिसमें ज्येष्ठ पुत्र अपने पिता के राज्य का उत्तराधिकारी होता था। इसके विपरीत उत्तराधिकार में वे सहदायाद, ये टर्मिनोलॉजी अच्छी आने लग जाएगी अब धीरे धीरे, हमें इन उर्दू के शब्दों को भी याद करना पड़ेगा। सहदा याद, सहदायाद की मुगल और तैमूर वंशों की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उत्तराधिकार का विभाजन समस्त पुत्रों में कर दिया जाता था। जैसे हमने पढ़ा था कि बाबर ने भी कहा था हुमायूं को कि तुम अपनी सारी जो प्रॉपर्टी है वो भाइयों में बांट देना, है ना। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं कि मुगल राजकुमारों के विद्रोह से जुड़े प्रमाणों पर गौर करते हैं कि देखा जाए तो ज्येष्ठाधिकार सहदायाद दोनों में से क्या सही है क्या नहीं, वो तो तत्कालीन परिस्थितियाँ बनाती बता बता सकती हैं, है ना। अब देखते हैं मुगलों के अन्य शासकों के साथ संबंध।
हम जब तालिका वन को हम ऊपर से देखते हैं, जब भी हमने सारा पढ़ा था ये सब <clears throat> तो हम देखते हैं कि मुगलों ने उन शासकों के विरुद्ध लगातार अभियान किए जिन्होंने उनकी सत्ता को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। जब मुगल शक्तिशाली हो गए तो अन्य कई शासकों ने स्वेच्छा से उनकी सत्ता स्वीकार कर ली। राजपूत इसका एक अच्छा उदाहरण है। अनेक, अनेकों ने मुगल घरानों में अपनी पुत्रियों के विवाह करके उच्च पद प्राप्त किए, लेकिन कईयों ने इसका विरोध भी किया। देखिए जैसे कछवाहा वंश है जयपुर का, आमेर का, इन्होंने तो सबसे पहले मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली थी और वैवाहिक संबंध भी इन्होंने स्थापित कर लिए थे। अब जैसे हम पढ़ते हैं, हमने अभी पढ़ा था 1615 में जो संधि होती है मुगल में, मुगल मेवाड़ संधि, जिसमें अमर सिंह जो है, राणा अमर सिंह, वो इनसे संधि करते हैं, तो उसमें ये क्लियर मेंशन होता है कि यहाँ पर वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए जाएंगे, तो वहाँ पर नहीं किए जाते हैं। उदयपुर रियासत से इनके, वहाँ से मेवाड़ रियासत से इनके संबंध, वैवाहिक संबंध नहीं हो पाते हैं, बल्कि मारवाड़ और जयपुर दोनों ही रियासतें इनसे वैवाहिक संबंध जो है वो स्थापित करती हैं, है ना, और कई इनका विरोध भी करते हैं। अब जो जिन्होंने अपनी बेटियां दे दी तो उनको वो आगे जो है एक अच्छी अच्छी रैंक देनी शुरू कर दी, जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं, मनसबदार, जात, सवार, ये टर्मिनोलॉजी अब हम पढ़ेंगे। और हाँ, ये जो वर्ड अब हम पढ़ने वाले हैं, इनको अगर आप चाहें तो अपने कॉपी में नोट्स ज़रूर बनाएं, ताकि आपको ये जब एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रिवाइज़ करना हो तो बहुत इजी हो जाए। वैसे मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि थोड़े दिनों में मैं आपको इन सारे चैप्टर्स के शॉर्ट नोट अवेलेबल करवाऊँ। वो अभी तक इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि इतने लेंदी चैप्टर्स हैं कि अगर हम इनके बैकग्राउंड को नहीं समझेंगे तो सीधा फैक्ट्स हमें याद होंगे ही नहीं। इसीलिए एक बार इन डिटेल वीडियोस को बनाया जा रहा है कि आप एक बेसिक समझने की कोशिश करें, बेसिक समझें, और फिर जैसे ही वक्त मिलेगा, जैसे ही पॉसिबल होगा, हम इसके नोट्स आपको अवेलेबल करवा देंगे रिवीजन के लिए। अब है मेवाड़ के सिसोदिया राजपूत जो है वो लंबे समय तक मुगलों की सत्ता को स्वीकार करने से इनकार करते रहे, परंतु जब वे हारे तो मुगलों ने उनके साथ सम्माननीय व्यवहार किया। देखिए, मेवाड़ का जो सिसोदिया और राजपूत वंश है, इससे पहले कौन सा चल रहा था? गुहिल वंश। गुहिल वंश का जो अंतिम शासक है वो रावल रतन सिंह होते हैं, जो अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे चित्तौड़ के जो शासक होते हैं वो मारे जाते हैं, है ना। उस टाइम पे एक जौहर भी होता है और के, केसरिया जौहर दोनों होते हैं, जिसमें अंतिम जो राजा होते हैं रावल रतन सिंह, वो मारे जाते हैं। रानी पद्मती, पद्मावती जो है वो अन्य रानियों और महिलाओं के साथ जौहर करती हैं। तो यहाँ इनका जो गुहिल वंश है वो पूरी तरह से तो समाप्त, जो शासक जो है समाप्त हो जाते हैं, लेकिन इनके ही बसाए हुए गांव में एक और व्यक्ति है जो पूरी वीरता के साथ उठ खड़े होते हैं, तो उसे कहा जाता है हमीर देव, है ना। तो ये जो हमीर है यहाँ पर ये आते हैं और इस सिसोदा गांव के होते हैं, इसलिए ये सिसोदिया वंशी कहलाते हैं।
ठीक है, तो अब गुहिल वंश जो है वो सिसोदिया में कन्वर्ट कन्वर्ट क्या है, उसी का एक दूसरा नाम डाल दिया गया है। तो ये जो सिसोदिया वंशी हैं, ये मुगलों की सत्ता को काफ़ी लंबे समय तक स्वीकार करने से इनकार करते रहते हैं, परंतु जब ये हारते हैं तो मुगल राजा भी इनके साथ पूरे सम्मान के साथ व्यवहार करते हैं और उन्हें उनकी जागीरें वापस कर देते हैं। ठीक है, पराजित करने और अपमानित न करने के बीच सावधानी से बनाए गए संतुलन की वजह से मुगल भारत के अनेक शासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाए थे। परंतु इस संतुलन को हमेशा बरकरार रखना कठिन था। फिर एक बार तालिका देखें तो गौर करते हैं कि शिवाजी मुगल सत्ता स्वीकार करने आते हैं तो औरंगज़ेब कैसे उनका अपमान करता है और इस अपमान का परिणाम ये होता है कि वो आगरा के किले से भाग जाते हैं और उसके बाद में <clears throat> Shivaji Aurangzeb के विरुद्ध अपने आप को अपने आप को अपनी सेना को तैयार करते हैं और नया सैन्य अभियान शुरू करते हैं। अब हम बात करने वाले हैं मनसबदार और जागीरदार। ये क्या चीज़ थी? <clears throat> जैसे जैसे साम्राज्य में विभिन्न क्षेत्र सम्मिलित होते गए थे, वैसे वैसे मुगलों ने तरह तरह के सामाजिक समूह के सदस्यों को प्रशासन में नियुक्त करना आरंभ कर दिया था। शुरू शुरू में ज़्यादातर सरदार तुर्की यानी तुरानी थे, लेकिन धीरे अब इस छोटे समूह के साथ साथ उन्होंने शासक वर्ग में ईरानियों, भारतीयों, मुसलमानों, अफगानों, राजपूत, मराठों और अन्य समूहों को सम्मिलित करना शुरू कर दिया, क्योंकि साम्राज्य बढ़ गया है तो उसको होल्ड करने वाले भी काफ़ी सारे अधिकारी होने चाहिए। तो अब इनको अपनी ही कौम के लोगों को सिर्फ रखना पॉसिबल नहीं था, इनको और लोगों की भी ज़रूरत पड़ी, जिसके कई कई कारण हो सकते थे। तो वो इन्होंने इन्होंने इनको शामिल किया है। और मुगलों की सेवा में आने वाले नौकरशाह यानी जो ब्यूरोक्रेट हैं, उनको इन्होंने मनसबदार नाम दिया। मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी आ, कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था। देखिए अब यहाँ पे टर्मिनोलॉजी काफ़ी अच्छी होती जाएगी। ये है मनसबदार। मनसबदार कौन है? ऐसे मनसब होते थे जिसको कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था। यह मुगलों द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी, जिसके ज़रिए पद, वेतन और सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे। यानी कि किस राजा को जो उनके अंडर में आ चुका है उसको कौन सा पद दिया जाएगा, उसको कितना वेतन दिया जाएगा और उसको सेना का कौन सा उत्तरदायित्व दिया जाएगा, कौन से अभियान पर भेजा जाएगा, ये सब निर्धारित निर्धारण किया जाता था। पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर था। अब जात क्या चीज़ है, इसको हम एक बार रुक कर पढ़ते हैं। जात की संख्या जितनी अधिक होती थी, दरबार में अभिजात की प्रतिष्ठा यानी उस राजा की जो प्रतिष्ठा है, वैल्यू जो है, रेपुटेशन जो है, वो उतनी ही बढ़ जाती थी। उसका वेतन भी उतना ही अधिक होता था। यानी जितना बड़ा राजा, यानी कि जितनी बड़ी उसकी जात होती थी, जात यानी कास्ट से नहीं है, जितना बड़ा उस, उसकी जो जात होती थी उसका वेतन भी उतना अधिक होता था और उतनी ही उसकी रेपुटेशन होती थी। अब हम दे, देखते हैं कि जात क्या चीज़ है। अब यहाँ जात की श्रेणियाँ बनाई गई हैं। जात जो है वो एक तरह की श्रेणियाँ हैं। इसका मतलब ये है कि पाँच हज़ार जात वाले अभिजातों को, अभिजातों का दर्जा दिया जाता था और एक हज़ार जात वाले अभिजातों से ऊँचा था। और अकबर के शासन में उनतीस ऐसे मनसबदार थे जिन्हें पाँच हज़ार की जात की पदवी प्राप्त थी। औरंगज़ेब के शासनकाल तक ऐसे मनसबदारों की संख्या सेवेंटी नाइन यानी उन्यासी हो गई थी, एक कम अस्सी थी। ऐसे मनसबदार थे जिनको पाँच हज़ार तक का मनसबदार दिया जाता था। मनसबदार एक रैंक बना दी गई थी जिसके अकॉर्डिंग उन्हें बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ दी जाती थी, उन्हें घोड़े रखने दिए जाते थे। अब देखिए, जो सैन्य उत्तरदायित्व मनसबदारों को सौंपे जाते थे, जो सैन्य उत्तरदायित्व मनसबदारों को सौंपे जाते थे, उन्हीं के अनुसार उन्हें घोड़े घुड़सवार रखने पड़ते थे। मनसबदार अपने सवारों को निरीक्षण के लिए लाते थे, वे अपने सैनिकों के घोड़े दगवाते थे, यानी उनके ऊपर एक स्टैंप लगाई जाती थी, दागा जाता था उन्हें, और सैनिकों का पंजीकरण करवाया जाता था, रजिस्ट्रेशन होने लग गया था। वैसे ही अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे भी होता था। इन कार्यवाहियों के बाद ही उन्हें सैनिकों को उन उन्हें सैनिकों को वेतन देने के लिए धन मिलता था। यानी कि सम्राट की तरफ से, सम्राट के खजाने से कब मनसबदारों को पैसे मिलते थे? पहले तो उन्हें अपने घुड़सवार दिखाने पड़ते थे, सवार दिखाने पड़ते थे कि हमारे पास जी इतने सवार हैं, घुड़सवार हैं, पैदल सवार हैं, है ना, वो दिखाने पड़ते थे। वे अपने सैनिकों के घोड़ों को दगवाया जाता था, कहीं ऐसा ना हो कि झूठा ही दिखा देंगे हमारे पास इतने घोड़े हैं, तो नहीं जी, सबके सब घोड़ों के ऊपर एक एक निशानी लगा दी जाती थी, है ना। फिर सैनिकों का पंजीकरण करवाया जाता था, बिल्कुल सैनिक परमानेंट हैं, थोड़े टाइम के लिए रखे हैं, वॉलंटियर हैं यानी स्वयंसेवक हैं, किस किस तरह के सैनिक रखे जाते थे वो देखा जाता था। और इन कार्यवाहियों के पूरा होने के बाद ही उन्हें सैनिकों को वेतन देने के लिए राजकोष से धन मिलता था। मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्रित करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें जागीर कहते थे। ठीक है, अब इनको वेतन देना है मनसबदारों को, मनसबदारों को जो वेतन देना है वो कहाँ से मिलेगा? जो जो जागीरें इनको दी जाती थी उनको कहते थे कि चलो जी अब आप यहाँ से अपना टैक्स कलेक्शन जनता से कर लो, वही आपकी सैलरी है, जो तकरीबन इक्ताओं के समान थी। अब हम बात करते हैं, परंतु मनसबदार मुक्तियों से भिन्न थे, अपनी जागीरों पर नहीं रहते थे और न ही उन पर प्रशासन करते थे, क्योंकि जागीर उनके पास केवल राजस्व एकत्रित करने का अधिकार था। यह राजस्व उनके लिए उनके रखे हुए नौकर एकत्रित कर लेते थे, क्योंकि इन मनसबदारों को तो खुद किसी न किसी अन्य क्षेत्र में दरबार की सेवा के लिए भेज दिया जाता था शासकों के द्वारा, सम्राट के द्वारा।
किसी न किसी सैन्य अभियान में ये भाग लेते रहते थे। अकबर के शासनकाल में इन जागीर, जागीरों का सावधानी पूर्वक पूर्वक आकलन किया जाता था ताकि इनका राजस्व मनसबदार के वेतन के तकरीबन बराबर रहे। औरंगज़ेब के शासनकाल तक पहुँचते पहुँचते स्थिति बदल गई। अब प्राप्त राजस्व मनसबदार के वेतन से बहुत कम था। मनसबदार की संख्या में भी वृद्धि हो गई, जिसके कारण जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतजार करना पड़ता था। इन सभी कारणों से जागीरों की संख्या में कमी हो गई। फलस्वरूप कई जागीरदार जागीर रहने पर यह कोशिश करते थे कि जितना राजस्व वसूल कर सकें कर लें। अपने शासनकाल के अंतिम वर्षों में औरंगज़ेब इन परिवर्तनों पर नियंत्रण नहीं रख पाया। उत्तराधिकार का युद्ध यहाँ पे भी शुरू हुआ मुअज्जम और आज़म के बीच में, है ना। सवाई जय सिंह हेल्प करते हैं आज़म की, लेकिन शासन गद्दी पर कौन से आ जाते हैं? मुअज्जम आ जाते हैं, बहादुर शाह फ़र्स्ट आ जाते हैं। तो औरंगज़ेब को जितना होल्ड जो अपने पूरे टाइम पर रहा है वो अब इस टाइम पे नहीं रहता, वो बिल्कुल ढल चुका होता है। ठीक है, अब है जब्त और जमींदार। एक और चित्र देखिए, शाहजहां के राजकाल में एक लघु चित्र के ब्यौरे का ब्यौरा दिया गया है। यहाँ जहांगीर के समय के भ्रष्टाचार को दिखाया गया है, जिसमें एक भ्रष्ट अफसर जो है वो रिश्वत ले रहा है और दूसरे चित्र में एक कर अधिकारी गरीब किसान को सजा दे रहा है कि तुमने कर नहीं चुकाया तो चलो जी आओ तुम्हें सजा देते हैं। अब है जब्त और जमींदार, इसके बारे में हम क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए, मुगलों की आमदनी का प्रमुख साधन किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। अधिकतर स्थानों पर किसान ग्रामीण कुलीनों यानी मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। समस्त मध्यस्थों के लिए, चाहे वे स्थानीय ग्राम के मुखिया हो या शक्तिशाली सरदार हो, मुगल एक ही शब्द जमींदार का प्रयोग करते थे। अकबर के लिए राजस्व मंत्री टोडरमल ने 10 साल की कालावधि के लिए कृषि की <clears throat> पैदावार, कीमतों और कृषि भूमि का सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण किया। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में, देखिए अकबर का राजस्व मंत्री है टोडरमल, इसने दहशाला यानी 10 साल का एक कालावधि के लिए कृषि की पैदावार, कीमतें और कृषि भूमि का सावधानी पूर्वक सावधानी पूर्वक सर्वेक्षण करवाया था। इसने एक दहशाला का एक प्रोसीजर का निर्माण किया था। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में कर जो राजस्व है वो निश्चित कर दिया गया था। प्रत्येक सूबे यानी प्रांत को राजस्व मंडलों में बांटा गया। प्रत्येक की हर फसल के लिए राजस्व दर की अलग सूची बनाई गई। राजस्व प्राप्त करने की इस व्यवस्था को जब्त कहा गया। तो ये जब्त क्या है? ये ऐसी व्यवस्था है।
जिसमें कर का कलेक्शन किया जाना है। यह व्यवस्था उन स्थानों पर प्रचलित थी जहाँ पर मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे और सावधानी पूर्वक उनका हिसाब रख सकते थे। ऐसा निरीक्षण गुजरात और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया। कुछ क्षेत्रों में जमींदार इतने शक्तिशाली थे कि मुगल प्रशासकों द्वारा शोषण किए जाने की स्थिति में वे विद्रोह कर सकते थे। कभी-कभी एक ही जाति के जमींदार और किसान मुगल सत्ता के खिलाफ मिलकर विद्रोह कर देते थे। सत्रहवीं शताब्दी के आखिर में ऐसे किसानों ने मुगल साम्राज्य के स्थायित्व को चुनौती दी। अब हम देखते हैं, अकबर ने अपने करीबी मित्र और दरबारी अबुल फजल को आदेश दिया। क्या आदेश दिया है जी? कि अबुल फजल को आदेश दिया गया कि वह उसके शासनकाल का इतिहास लिखे। अबुल फजल ने यह इतिहास तीन जिल्दों जिल्दों यानी तीन पार्ट्स में लिखा। इसका शीर्षक है अकबरनामा। पहली जिल्द में अकबर के पूर्वजों का बयान है, दूसरी में अकबर के शासनकाल की घटनाओं का विवरण है, तीसरी जिल्द आईने अकबरी है। इसमें अकबर के प्रशासन, घराने, सेना, राजस्व और साम्राज्य के भूगोल का ब्यौरा मिलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस है जी। फ़र्स्ट ग्रेड के लिहाज से आप इन लाइनों को बिल्कुल मिस ना करें, ज़रूर पढ़ने की कोशिश करें। वापस बता देती हूँ, अकबर का फ्रेंड और दरबारी कवि है अब अब्दुल फजल। अब्दुल फजल जो है उसको ये आदेश दिया जाता है अकबर के द्वारा कि तुम हमारे इस शासनकाल का इतिहास लिखो, तो वो लिखते हैं अकबरनामा। इसकी तीन जिल्दें प्रकाशित होती हैं, तीन सेक्शन में, तीन पार्ट्स में आता है ये वॉल्यूम्स में। पहली जिल्द जो है वो अकबर के पूर्वजों का बयान है, दूसरी जो है वो अकबर के शासनकाल की घटनाएँ हैं और तीसरी जिल्द आईने अकबरी है जिसमें अकबर के प्रशासन, घराने, सेना, राजस्व और साम्राज्य के भूगोल का ब्यौरा मिलता है। इसमें समकालीन भारत के लोगों की परंपराओं और संस्कृतियों का भी विस्तृत वर्णन है। आईने अकबरी का सबसे रोचक आयाम है विविध प्रकार की चीज़ों, फसलों, पैदावार, कीमतें, मजदूरी और राजस्व का सांख्यिकीय विवरण। अभी एक पोर्ट्रेट बनाया गया है जिसमें अबुल फजल से अकबरनामा अकबर ले रहे हैं। अब आगे देखिए, अकबर की नीतियां नज़दीक से एक नज़र। प्रशासन के मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित कर दिए थे और इसका वर्णन जो है विस्तृत अबुल फजल की अकबरनामा में विशेष करके आईने अकबर जो इसकी तीसरी जिल्द है उसमें मिलता है। अबुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बंटा हुआ था जिन्हें सूबा, प्रांत यानी सूबा कहा जाता था। सूबों के प्रशासक यानी सूबेदार कहलाते थे जो राजनीतिक तथा सैनिक दोनों प्रकार के कार्यों का निर्वाह करते थे। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी भी होता था जो दीवान कहलाता था। वित्तीय अधिकारी यानी दीवान। फिर है अकाउंटेंट। फिर कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सूबेदार को अन्य अफसरों का सहयोग। <clears throat> प्राप्त था, जैसे बख्शी। अब सैनिक सैनिक वेतनाधिकारी कौन होता है? बख्शी होता है। सदर कौन होता है? धार्मिक और धर्मार्थ किए जाने वाले कार्यों का मंत्री। और फौजदार कौन होता था? सेना नायक और कोतवाल नगर का पुलिस अधिकारी होता था। अब जहांगीर के दरबार पर नूरजहां का प्रभाव, इन सब के बारे में तो हम वैसे पढ़ चुके हैं, पर फिर भी पढ़ लेते हैं। <clears throat> Mehrunisa जो है, जो नूरजहां है, वो 1611 में जहांगीर से विवाह करती है और उसे नूरजहां का खिताब मिलता है। नूरजहां हमेशा जहांगीर के प्रति अत्यधिक वफादार रहती है और उसको समय समय पर सहयोग देती रहती है। नूरजहां के सम्मान में जहांगीर चांदी के सिक्के जारी करवाता है, जिसमें एक और उसके स्वयं के खिताब उत्कीर्ण थे और दूसरी ओर यह वाक्य रानी बेगम नूरजहां के नाम से गढ़ा हुआ। बाईं ओर दिया गया दस्तावेज़ नूरजहां द्वारा जारी किया गया आदेश फरमान है। ये जो हम पढ़ रहे हैं, ये फरमान है, ये लिखा गया है। चौकोर मोहर, ये मोहर है एक, ये बताती है उदात्त और महान महारानी नूरजहां पादशाह बेगम का आदेश। और गोल मोहर के अनुसार लिखा गया है क्या कि शाह जहांगीर के प्रताप से महारानी चंद्रमा जैसी वैभवशाली इस सिक्के पर जो लिखा गया है बन गए हैं। हम कामना करते हैं कि नूरजहां पादशाह इस युग की सर्वोत्तम महिला बने। अब देखिए अकबर के अभिजात यानी बड़ी सेनाओं का जो संचालन करते थे और बड़ी मात्रा में वे राजस्व खर्च कर सकते थे। जब तक वे वफादार रहे साम्राज्य का कार्य सफलतापूर्वक चलता रहा, परंतु सत्रहवीं सदी के अंत तक कई अवजातों ने अभिजातों ने अपने स्वतंत्र ताने बाने बुन लिए। साम्राज्य के प्रति उनकी वफादारी उनके निजी हितों के कारण कमजोर पड़ गई। यानी कि 1570 में जब फतेहपुर सीकरी में था अकबर, तब उसने उलेमा, ब्राह्मणों, जेसुइट पादरियों यानी जो रोमन कैथोलिक को मानने वाले थे और जरथुश्त्र यानी पारसियों के धर्म अनुयायियों के साथ धर्म के मामलों पर चर्चा शुरू की और उस टाइम पे ये चर्चाएँ इबादत खाना में हुई। अकबर की रुचि विभिन्न व्यक्तियों के धर्मों रीति रिवाजों में थी, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा और वैसे तो शासक रहा है। इसने सभी धर्मों को सम्मान दिया है और इसने एक इबादत खाना जो बनवाया है वहाँ पर ये सभी धर्म गुरुओं के साथ में जो हर धर्म को मानने वाले थे उनके साथ बैठता था, उनके साथ बातें करता था, उनको जानने की कोशिश करता था। इनकी काफ़ी रुचि धर्मों और रीति रिवाजों में थी और इनके विचार विमर्श से अकबर की समझ बनी कि जो विद्वान धार्मिक रीति और मतांधता पर बल देते हैं वे अक्सर कट्टर होते हैं। उनकी शिक्षाएँ प्रजा के बीच विभाजन और असामंजस्य पैदा करती हैं। ये अनुभव अकबर को सुलह कुल और सर्वत्र शांति के विचार की ओर ले गए। यानी कि अब ये एक इम्पोर्टेंट लाइन ये आती है कि अकबर ने एक नीति अपनाई थी सुलह कुल की।
सुलह कुल का मतलब होता है कि हर तरफ शांति हो। सहिष्णुता की यह धारणा विभिन्न धर्मों के अनुयायियों में अंतर नहीं करती थी, अपितु एक मिनट, अकबर की ये जो धारणा है ये विभिन्न धर्मों के अनुयायियों में अंतर नहीं करती थी, लेकिन अपितु ये एक इबादत खाना है। देखिए इसमें अकबर जो है वो बैठा है, है ना, और इसमें ये जो है ये पारसी धर्म वाले हो गए, हिंदू धर्म वाले हो गए, अन्य धर्मों के जो लोग हैं वो सब यहाँ पर बैठे हैं, इबादत खाने में यहाँ पर बैठे चर्चा करते हैं, है ना। तो ये सब लोग यहाँ पर बैठे हैं। ये एक ऐसी व्यवस्था थी नीति शास्त्र की जो सर्वत्र लागू की जा सकती थी। इसमें इसने केवल सच्चाई और न्याय और शांति पर ही बल दिया था। अबुल फजल ने सुलह कुल के इस विचार पर आधारित शासन दृष्टि बनाने में अकबर की मदद की थी। ठीक है, शासन के इस सिद्धांत को जहांगीर और शाहजहां ने भी अपनाया था। इसने एक धर्म भी, पंथ भी चलाया था, दीन ए इलाही। ठीक है, अकबर ने चलाया था। अब देखिए अकबर ने कई संस्कृत ग्रंथों के फारसी में अनुवाद कार्यों को संपन्न करवाया। इस उद्देश्य हेतु इसने फतेहपुर सी, सीकरी में एक मकतब खाना या अनुवाद ब्यूरो की स्थापना भी की थी। मकतब खाना देखिए कितना अच्छा वर्ड है, जिसका मतलब होता है अनुवाद ब्यूरो। ट्रांसक्रिप्ट करवाया जा रहा है। आ, फिर इसने रामायण, महाभारत, लीलावती, योग वशिष्ठ जैसे उल्लेखनीय संस्कृत ग्रंथों का अनुवाद कार्य के लिए चुना था। रज़मनामा जो महाभारत का फारसी अनुवाद है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन आ जाती है कि फारसी में महाभारत के अनुवाद को क्या नाम दिया गया है, तो ये दिया गया है रज़मनामा। इसमें महा महाभारत कालीन जो घटनाएँ हैं उनका जिक्र किया गया है। ठीक है, अब ये सुलह कुल की नीति क्या थी उसको देखिए जरा। अकबर की सुलह कुल की नीति का उनके पुत्र जहांगीर ने इस प्रकार वर्णन किया है। ईश्वरीय अनुकंपा के विस्तृत आंचल में सभी वर्गों और सभी धर्मों के अनुयायियों की एक जगह है, इसलिए उसके विशाल साम्राज्य में जिसकी चारों ओर की सीमाएँ केवल समुद्र से ही निर्धारित होती थी, विरोधी धर्मों के अनुयायियों और तरह-तरह के अच्छे बुरे विचारों के लिए जगह थी। यहाँ असहिष्णुता का मार्ग बंद था। यहाँ सुन्नी और शिया एक ही मस्जिद में इकट्ठे होते थे और ईसाई और यहूदी एक ही गिरजे में प्रार्थना करते थे। उसने सुसंगत तरीके से सार्विक शांति, सुलह कुल, सर्व शांति के सिद्धांत का पालन किया था।
सत्रहवीं शताब्दी में और उसके पश्चात मुगल साम्राज्य। मुगल साम्राज्य की प्रशासनिक और सैनिक कुशलता के फलस्वरूप आर्थिक और वाणिज्यिक समृद्धि में वृद्धि होती है। विदेशी यात्रियों ने इसे वैसा धनी देश बताया जैसा कि किस्से कहानियों में बताते रहे हैं, परंतु यही यात्री इस प्रचुरता के साथ मिलने वाली दरिद्रता को देखकर भी विस्मित रह गए। सामाजिक असमानताएँ साफ दिखाई देती हैं। शाहजहां के शासनकाल के बीसवें वर्ष के दस्तावेजों से हमें पता चलता है कि ऐसे मनसबदार जिनको उच्चतम पद प्राप्त था, कुल 8000 में से 445 ही थे। कुल मनसबदारों की एक छोटी संख्या 5.6 प्रतिशत को ही साम्राज्य के अनुमानित राजस्व का इकसठ पॉइंट पाँच प्रतिशत स्वयं उनके व उनके सवारों के वेतन के रूप में दिया जाता था। यानी कि अब उनकी <clears throat> स्थितियाँ धीरे धीरे डाउन भी हो रही हैं। मुगल सम्राट और उनके मनसबदार अपनी आय का एक बड़ा भाग वेतन और वस्तुओं पर लगा देते थे। इस खर्चे से शिल्पकार और किसानों को लाभ होता था। चूँकि वे वस्तुएँ और फसलों की पूर्ति करते थे, परंतु राजस्व का भार इतना था कि प्राथमिक उत्पादकों यानी किसानों, शिल्पकारों के पास निवेश के लिए बहुत कम धन बचता था। इनमें से जो बहुत गरीब थे, मुश्किल से ही पेट भर पाते थे, वे उत्पादन शक्ति बढ़ाने के लिए अतिरिक्त संसाधनों में औजारों और अन्य वस्तुओं में निवेश करने की बात सोच भी नहीं सकते थे। ऐसी अर्थव्यवस्था में ज़्यादा धनी किसान, शिल्पकारों के समूह, व्यापारी और महाजन ज़्यादा लाभ उठाते थे। अब ये सिंपल सी थ्योरी है, कुछ खास नहीं है इसके अंदर। फिर भी देखते हैं, मुगलों के कुलीन वर्गों के हाथों में बहुत धन और संसाधन थे, जिसके कारण सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में वे अत्यधिक शक्तिशाली हुए। जैसे जैसे मुगल सम्राट की सत्ता पतन की ओर बढ़ती गई, वैसे वैसे विभिन्न सम्राटों में सम्राटों के सेवक स्वयं ही सत्ता के शक्तिशाली केंद्र बनने लगे। इनमें से कुछ ने नए वंश स्थापित किए, हैदराबाद और अवध जैसे प्रांतों में अपना नियंत्रण जमाया। यद्यपि वे दिल्ली के किसी मुगल सम्राट को स्वामी के रूप में मान्यता देते रहे, यद्यपि अठारहवीं शताब्दी तक साम्राज्य के कई प्रांत अपनी स्वतंत्र राजनीतिक पहचान बना चुके थे। इनके बारे में हम दसवें चैप्टर में विस्तार से पढ़ेंगे। अब है राजा और रानियां, वैसे कुछ खास इसका रेफरेंस नहीं है, फिर भी देखते हैं। सोलहवीं सदी में मुगलों के लगभग समकालीन संसार के विभिन्न भागों में कई महत्वपूर्ण राजा रानियां थे। इसमें ओटोमन जो तुर्की के सुल्तान थे, सुल्तान सुलेमान, वो भी शामिल है, 1520 से 1566। उनके राज्य में ओटोमन राज्य का विस्तार यूरोप की तरफ बढ़ गया था। उन्होंने हंगरी को अपने राज्य में मिला लिया, फिर ऑस्ट्रे ऑस्ट्रिया को घेर लिया। उसकी फौजों ने बगदाद और इराक को भी हथियाया। मोरक्को तक उत्तरी अफ्रीका का बहुत हिस्सा ओटोमन सत्ता का माना जाता था।
फिर है सुलेमान ने ओटोमन नौसेना का पुनर्गठन किया। पूर्वी भूमध्य सागर के इलाकों इलाकों पर इस नौसेना के प्रभुत्व को की वजह से स्पेन के साथ उसकी प्रतिस्पर्धा हुई। अरब सागर में इस नौसेना ने पुर्तगालियों को चुनौती दी। सम्राट को अल कानूनी विधि निर्माता का खिताब दिया गया। सम्राट को अल कानूनी का खिताब दिया गया क्योंकि उसके शासनकाल में बड़ी संख्या में नियम कानून बनाए गए थे। इन नियमों का लक्ष्य यह था कि बढ़ते हुए साम्राज्य के विभिन्न क्षेत्रों को ध्यान में रखते हुए प्रशासनिक तरीकों का मानकीकरण हो और किसान को, किसानों को बेगार और भारी करों से बचाया जा सके। आगे चलकर सत्रहवीं शताब्दी में ओटोमन क्षेत्रों में जब सार्वजनिक व्यवस्था का पतन हुआ तो सुलेमान कानूनी के काल को आदर्श शासन काल के रूप में याद किया जाने लगा। यानी ओटोमन क्षेत्र काल जब खत्म हुआ तो सुलेमानी कानून के काल को आदर्श शासन काल के रूप में याद किया गया। फिर अब ये एक और चीज़ देखिए कि जब अकबर का शासनकाल चल रहा था तो उनके समकालीन अन्य शासक दुनिया में कौन कौन थे? तो इंग्लैंड में तो थी जी क्वीन एलिजाबेथ पंद्रह सौ अट्ठावन से सोलह सौ तीन, फिर ईरान का सफाविद शासक शाह अब्बास था पंद्रह सौ अट्ठासी से सोलह उनतीस, और इनसे कहीं ज़्यादा विवासा विवादास्पद रूप में रूसी शासक जार, जो इवान चतुर्थ जिसे जार द टेरिबल कहा जाता था, बेसिलियोविच 1530 से पंद्रह जिसे इवान द टेरिबल नाम से कुख्यात है, इन सबको देखा जाता था। ये सब लोग इसके टाइम पर थे। अब सही जोड़े बना देते हैं, चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं। वैसे आज का चैप्टर बहुत लेंदी हो गया है, काफ़ी बहुत सारे फैक्ट्स अच्छे अच्छे इसमें थे <clears throat> और कुछ हमने अपने साथ किए। अब जो मनसब है वो क्या होता है, एक पद होता है, ठीक है। मनसब क्या है, एक पद है। मंगोल किसके साथ जुड़े हुए थे? ये जुड़े हुए थे उज्बेकों के साथ। सिसोदिया राजपूत कौन थे? मेवाड़ वाले। राठौड़ राजपूत मारवाड़ वाले। नूरजहां किससे संबंधित थी? जागीर, जहांगीर से। और सूबेदार कौन होता था? गवर्नर होता था। तो इस तरह से देखिए ये चैप्टर आज हम पूरा करते हैं और आगे जल्दी एक नए चैप्टर के साथ मिलेंगे। तो Easy Easy Life चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। प्लीज़ हमारे चैनल को ग्रो करने में हमारी हेल्प करिए। पास में बने घंटी के निशान को प्रेस ज़रूर करें, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुभ रात्रि, जल्दी मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। धन्यवाद, हार्दिक आभार।